बिक बॉज एविक्ट्टेट्ट आफसाना खान ने शमिता शेटी की लेली क्लास सुनाई सोचन्ड मीडिया पर उनकुर खरी खोटी दिया आफसाना ने वी ईपी वाइल कार्ट कंटेसरिट देबुलीना का साथ की देबुलीना की जमकरतारी आकिरकार क्या है पुरा मामला ये जानते हैं तरसल पिक बॉस बंद्रा के घर में एक टास के दौरान हुआ था यूं कि शमिता और देवलीना की जम कर लड़ाई देखने को मिली थी दोनों के बीच इतना घमासान हुआ कि घर पर गर्मा घर्मी का मोहल भी देखने को मिला साथ ही साथ बात में ऐसा पल भी आया जहां पर शमिता इस लड़ाई के दौरान ही बेहोश हो गई और तेजस भी करण समेथ कई लोगों ने शमिता की मदद भी की वर हम आपको बता दे कि शमिता के बेहोश होने का जम्मिदार कोई और नए बलकि देबुलीना को माना भी गया है वहीं शमिता की ऐसी हालत पर बिग बॉस की इविक्टिट कंटेस्टिंट अफसाना खान हुई है बेहदी ज्यादा खुश दरसल अफसाना ने कलर्स टीवी के आईजी टीवी पे कॉमेंट करते हुए साफ साफ जाहिर किया कि वो देबुलीना को कर रही है सपोर्ट और शमिता के उपर जाहिर कर रही है अपना खुसा अफसाना ने कॉमेंट करते हुए लिखा दार्लिंग इसको बोलते है करमा शमिता आंटी जिस टन लगे वो टन जाने देख लो सब मैंने बोला था मुझे दुखी मत करना लेट सी शमिता आंटी अभी पिच्चर बाकी है गुड जॉब देबुलीना दबना नहीं इससे इसको सबको दबाने की आदत है मेरे हिसाब से चलो ऐसे नहीं होता है शमिता आँटी तेरी असलियत बाहर आ गई है तुब भी घर की बाहर आजा तेरे लिए अच्छा होगा वेल ये सब तो अफसाना ने लिखा है अपने कॉमेंट में वेल इससे साफ साफ ये जाहिर होता है कि वो देबलीना को कर रही है सपोर्ट और शमिता की बजा रही है बैंग वैल शमिता की ये हालत देखकर अफसाना तो काफी खुश होती हुई नज़र आ रही है वैल हम आपको याद दिला दे अफसाना और शमिता के बीच में भी हुई थी ऐसी ही लड़ाई जिसके चलते अफसाना को आया था पैनिक अड़ाईक और उनकी हालत भी हो गई थी काफी ज़्यादा खरा वैल आपका क्या है कहना अफसाना के इस कॉमेंट पर हमें कॉमेंट कर ज़रूर बताए टेलिविजन की लेटिस न्यूस और गॉसिप के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें